हलो फ्रेंट्स मुकेस गोयल आई होब कि आप सारे बहुत अच्छे हैं और फ्रेंट्स आज हम जो बात करने जा रहे हैं आप चो कोमर्स का सैकेंड पेपर रहता है आपका UGC NET का उस कोमर्स के बारे में बात करेंगे कोमर्स में जो आपके एक unit है unit number 6 है business management and human resource management के नाम से इस unit को करेंगे according to updated से ले बस करेंगे ठीक है ना और आपको एक information में यह दे देता हूँ कि अपना जो paper first है उसके registration अभी open है आप registration उसमें अभी करवा सकते हैं और इस application में हमने update करके एक option और डाल दिया है friends कि अब जो student हमें कहते थे कि internet की problem आ रही है कई buffering आती है हमने अब application में video का download होने का option भी दे दिया है आप videos को download कर सकते हो download करके अराम से देख सकते हो तो वो भी आपका issue खतम हो गया है ठीक है ना friends तो आज जो unit number 6 है जो updated syllabus के according है उसको करेंगे और इस unit में या इस lecture में जो हम करेंगे वो complete business management करेंगे complete और इस unit में जो भी most important है business management में वो सारा का सारा हमने describe करने की within one hour courses कर रहेंगे ठीक है ना friends तो exam के point of view से बहुत important है इसको आपको देखना है ठीक है तो इस unit 6 में business management and human resource management HRM वगेरा के बारे में पूरा है लेकिन जो हम part करने ज business management वाला part ये वाला part और business management के इसमें 5 topic है आपके इस unit में एक तो है principle and function of management एक है organization structure formal and informal organization span of control ये बहुत important है exam के point of view से friends ठीक है एक है responsibility and authority delegation of authority and decentralization decentralization और delegation of authority भी बड़ा अच्छा है important है exam के point of view से यहाँ से भी हमें question आने की संभावना है तो यहाँ अच्छे से गोर करेंगे और एक topic है motivation and leadership concept and theory यहाँ पे motivation की और leadership की theory है यह भी exam के point of view से important है और इसको आप plus one से ही पढ़ रहे हैं commerce वाले बच्चे तो तो इतना बड़ा hurdle की ज़रती नहीं है और motivation और leadership की जो theories है इसमें जो motivation की theory में mainly जो important है वो year भी बहुत important है यह theory किसके दवारा दी गई यह चीज़ें भी बहुत बार पुछे जाती है और एक है corporate governance and business ethics यह भी important है corporate governance and business ethics यह जो पांच topic है यह business management के topic है friends इस पूरे के पूरे जो वीडियो में हम पू business ethics ethics तो हमें हर जगे पढ़नी पढ़ती है research के first paper में भी research ethics भी पढ़ते हैं यहां भी business में ethics ethical values तो हर जगे ज़रूरी होती है तो यह बड़ा अच्छा है यहां से भी question आने की बड़ी संभावना रहती है यहां पे corporate social responsibility के बारे में CSR के बारे में भी बात करेंगे वो भी दे भीत क्खाया वो करना है तो first topic अपना friends क्या है first topic है principle and function of management principle का मतलब क्या होता है यहां का यानि कि कि सिधान्त पे काम करता है और क्या functions है किसके management के यानि कि जो management होता है परबंधन होता है उसके function क्या-क्या होते है और जो परबंधन है वो किस principle पे या किस सिधानतों पे काम करते हैं ये अपना first topic है आपके syllabus के according तो सबसे पहले हमें ये पता होना चीए कि management होता क्या है फिर उसके function और principle के बारे में बात कर लेंगे management होता क्या है friends परबंधन आप खुद ही देख लो management क्या होता है कि जितने भी आपके पास resource है जितने भी आपके पास संसाधन है उनको इस तरह से use करना कि उनका maximum use हो जाए और आपका जो better result की तरफ और आपका goal achieve हो बड़ा अच्छे से goal achieve हो जाए मतलब हर एक चीज का जो भी आपके पास resource है चाहिए human resource हो आपके पास चाहिए material का resource हो हर एक resource का इतना अच्छी से effectively और efficiency से use करना जिससे क्या है आपका result अच्छा आए और आप अच्छे से चीजों को use करो यानि की effective utilization of resources ये एक main role है ये एक main अगर आपको keyword की बात करें तो ये पूरा का पूरा keyword है by one fleet औ directed at the efficient and effective utilization of resources यानि की संसादनों का effective utilize करना यही तो परबंदन है आप हर चीज में management करते हैं कि ये management करना है तो management का मतलब क्या होता है कि जो भी चीज आपको resource दिये गए है उसको आप ढंग से effectively use करें तबी तो काम चलेगा ना किसी भी organization का घर में भी management करना पड़ता है घर में भी आप management से चलते हो कि चलो हर महीने इतनी salary आनी है इतना काम होना है तो management से चलते है ना हर चीज यानि कि जो भी हमारे पास resource है उसका हम effectively use कर सकें this is management ठीक है इसके बाद functions और principle के बारे में हमें बात करनी है friends तो बात करते है functions of management management के क्या function है तो जो Luther Gullick है उन्होंने एक सब coin किया था और यह सब था postcob क्या था postcob यह civil services में जैसे राजस्तान public service commission वगेरा में भी यहां से question पूछे जाते हैं friends और आप से भी question पूछा जा सकता है कि postcob में एक एक जो आपके सामने एक एक letter दिया गया है इसका मतलब पूछा जा सकता है तो मैं इसको define कर देता हूं post function है कौन-कौन से function है seven functions तो P से मतलब होता है planning क्या होता है planning एक एक बार इनका मतलब बता देता हूं आपको कि P से मतलब क्या होता है friends planning क्या होता है planning P से मतलब अपना हो गया planning और उसके बाद हमारे पास है O का मतलब है organizing किसी चीज़ को organize करना ठीक है organizing और उसके बाद S का है staffing planning organizing staffing और directing और co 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 में दोनु चीज़ है एक तो coordination और controlling ये दोनु सब्दों को कई जगे coordination लिखाता है कई जगे controlling भी लिखाता है तो इसमें आपको confuse नहीं होना और r से मतलब है reporting और आपका मतलब है b से budgeting क्या है budgeting ये तो इनका क्या है एक तरह से ये जो letter दिये है इनका full form कह सकते है इनका मतलब क्या है ये बात हमने करी है तो थोड़ा सा वैसे तो आपको देखो ये पोस्ट को में planning करना ये सारी से जहां बच्पन से ही पढ़ते आ रहे हो लेकिन फिर भी थोड़ा थोड़ा मैं define कर देता हूं कि इसमें क्या क्या होता है जैसे बात करें पी में तो पी का मतलब है planning यहां exam के point of view से जो आपको बात ध्यान रखनी है ये बात आप ध्यान रख सकते हो कि planning जो होती है न फ्रेंड्स वो कौन करता है planning जो भी करता है वो top management करता है इस बात को आपको जानते हो कि top management ही तो planning करेगा प्लान कोन करता है आप से कभी पूछा गया है कि क्या करेंगे है आप बताना की बड़े बच्चे की साधी करनी है बताना क्या करना है आप से कभी राय ली गई है क्या मतलब जो बच्चे होते थे तब नहीं लेते थे न क्यों नहीं लेते थे क्योंकि हम planning का कोई खास हिसा नहीं होते थे हमें तो बस अपने ही tension नहती थी कि अपने अपना system ठीक हो जाए अपने को कपड़े ओपड़े ठीक मिल जाए यही बात होती थी ना तो हम कोई planning में खास हिसा नहीं लेते थे तो इसका मतलब जो अमारे घर का top management होता था जो भी top management होता था वो क्या करता था friends planning करता था तो अब planning में एक बात भात ये याद रखनी है आपको exam के point of view से ये बात ध्यान रखनी है दूसरी बात आपको क्या ध्यान रखनी है friends कि जो planning होती है वो एक continuous process है लगातार चलने वाली प्रकिरिया है ये नहीं है कि friends एक बार किसी काम की planning बना दी आपने तो planning खतम हो गई हाना ऐसा लगता है कि planning बस एक बार हमने बना दी और plan खतम हो गया ऐसा कि भी चलो काम सुरू होने से पहले एक plan बनाया इसी चीज़ पे हमने काम करना शुरू किया क्योंकि planning होती है वो हर एक level पे की जाएगी है ना ऐसा नहीं है क्योंकि देखो आप काम करते हो तो बीच में काम करते हैं आपको hurdles भी पता लगते हैं कुछ बातें और समझ में आती है तो फिर आपको plan थोड़ा सा change करना भी पड़ सकता है कि नहीं यार ऐसा नहीं ऐसा करना चीए तो आप अगर objective टाइप की questions की बात करें तो keywords को पकड़ना हमें आना चीए तो planning ये क्या है continuous process है क्या है continuous process जिस सब्द को आपको ध्यान रखना है और एक बात एक तरह से futurity के बारे में भविशे के बारे में सारी planning होती है तो ये सब्द आपको ध्यान रखना है ठीक है न friends आगे बात करते हैं आगे next बात करें तो friends planning के बाद है organizing क्या है organizing मतलब जो भी आपकी organization है उसमें पूरी एक organization की structure बनाना organizational structure बनाना that is organizing organization structure का क्या मतलब है friends ये सब्द को ध्यान रखना इसमें पूरा chapter भी है एक topic भी है ये बहुत अच्छा है organization structure का मतलब होता है कि chain of command कौन-कौन command देने के लिए होगा यानि कि command कौन किसको देगा किस-किसको job कौन-कौन से assign कि जाएगी किस-किसको कौन-कौन सा काम या division of labor कैसा होगा flow of communication कैसा होगा और delegation of authority कि स्तरह से होगी तो ये सारा का सारा किसमें होता है organizing में यानि कि एक organization structure बनाना होता है एक organization की सरंचना बनानी हमें होती है friends इस बात को समझना ये exam के point of view से objective की तरब से बहुत ही important चीज है please इसको ध्यान रखना है ठीक है ये बात आपको ध्यान रखनी है पूछा जा सकता है कि organizational structure में क्या-क्या होता है तो organizational structure में ये सारी बाते होती है ठीक है friends आगे अगर बात करें friends तो आगे अगर बात करें तो यह जै वह 5 steps of organizational function के 5 steps बताएं हैं हमने जो आपने किया कि तो क्या होता है कि identification of activities, जो भी अक्टिविटीज है उनको identify करना होता है, फिर जो भी activities जो हमने identify कर ली है, उसकी फिर हमें क्या करनी होती है, grouping करनी होती है, क्या करनी है, grouping करनी है, उसके बाद assigning, responsibilities assign की जाती है, कि कोन क् यानि कि उत्तरदाइत्वे उनको संभाला जाता है कि ये आप करोगे उसके बाद authority भी grant की जाती है आप याद रखना ये आगे एक chapter में पड़ेंगे responsibility and authority क्योंकि देखो जिसको आप responsibility देते उसको authority देना भी जुरूरी है उत्तरदाइत्वे देते हो तो थोड़ी power भी देना ठीक है ना अधिकार भी देने जुरूरी है फिर उसके बाद में establishing relationship यानि की communication वगेरा कौन किसे करेगा ये भी जुरूरी है ये पूरा का पूरा एक organizing का process सलता है ना friends ये process आपको ध्यान रखना है ये पूरी की पूरी organization में होता क्या है जब हम organizing करते हैं जब एक organization में structure बनात staffing क्या है staffing staffing क्या होता है staffing में आप नाम से ही समझ रहे होंगे यानि कि जो भी eligible candidates होते हैं क्योंकि आपने देखो organizational के structure बना दी कि ये command करेगा ये job assign वगेरा के लिए लेकिन ये सारे के सारे appointment तो staffing में करोगे ना जो भी eligible candidate होंगे उनको क्या करोगे है hire करोगे क्या करोगे आप क्या है staffing के अंदर कई सारे process होते हैं friends कई सारी चीज़ें होती है ये आपको ध्यान रखना है staffing में क्या क्या include होता है recruitment इंक्लूट्मेंट इंक्लूट होता है, क्या होता है recruitment, एक होता है selection, एक होता है induction, induction का मतलब होता है to make familiar, यानि कि जो भी लोग आपने select कर लिये हैं, उनको क्या बनाना? familiar बनाना उनसे जो आपका जो भी आप organization में काम कर रहे हैं उनके भी इस communicate कराना उनके भी इस familiar बनाना की आप काम अच्छे से कर पाएं उसके बाद training होती है friends थोड़ा सा उपर चलते हैं वापिस recruitment और selection के अगर बात करें friends तो recruitment एक positive process होता है क्योंकि maximum लोगों को बुलाया जाता है recruitment में यही question जब RPSC ने राजस्तान पब्लिक सर्विस कमिशन ने RAS मेंस लिया था तब selection और recruitment में फरक पूछा था what is the difference between selection and recruitment दो number का equation बनाता है यहां भी objective question पूछा जा सकता है तो याद रखना जो recruitment होता है फ्रेंट्स वो positive process है एक धनात्मग परकिरिया है क्योंकि maximum candidates को maximum eligible candidate को बुलाया जाता है और selection में क्या किया जाता है reject किया जाता है friends क्या किया जाएगे क्योंकि देखो जो eligible नहीं होंगे उनको क्या करेंगे यानि कि selection के आपके criteria में आके वो select नहीं हो पाएंगे यानि कि selection की approach रहती है बाहर करना जो एकदम से ज़्यादा मतलब suitable है उनको in करना तो ये थोड़ा सा एक negative process है क्योंकि recruitment तो maximum कोई भी बर सकता है maximum लोगों को gather करना और उस maximum से जो more eligible है जो more आपकी job के लिए suitable है उसको select करना इसके बाद है induction तो हमने बात ही कर ली कि familiar बनाना और training में और development में क्या फरक है ट्रेनिंग जो एक process है ट्रेनिंग में तो क्या होता है एक particular चीज के लिए train किया जाता है किसी मालो आप किस position पर आप technical staff में appoint हुए हो तो technical staff में appoint हो तो technical से सम्दित आपको training दी जाएगे और जो development में क्या होता है हर तरह से विकास किया जाता है किसमें development में ठेनिंग में एक particular से आपको train किया जाता है माल लेते हैं मैंने बात की कि technical staff में आपकी recruit हुए है आप सेलेक्शन आपका technical staff में हुआ है तो technical से knowledge से आपको training दी जाएगी लेकिन development में एक तरह से कहते हैं चहू मुखी, चारो तरब से विकास करने की बात की जाती है और appraisal of performance appraisal का मतलब होता है हिंदी में बात करें तो मुल्यांकन करना, क्या करना? मुल्यांकन करना, यानि कि जो भी आपने perform किया है, उसका क्या करना है मुल्यांकन करना है, अवलोकन करना है कि आपने performance कैसी की है अगर आपकी performance standard के coding नहीं है, तो कुछ सुधार के गुंजाईस है, तो सुधार के बारे में बताया जाता है, और आपकी अगर performance better है, और आपके goal achieve करने में आपने बड़ा अच्छे से काम किया है, तो आपको praise भी price दिया जाता है, आपकी praise की जाती है यह सब कुछ होता है, यह सारे के सारे staffing में include होते हैं, यह अच्छा question बन सकता है, objective question पूछ सकते हैं कि what elements are included in the staffing तो यह सारे के सारे हैं friends, ठीक है एक तरह से direction देना किसी को दिसा निर्देश की बात करना, यह होता है directing में, तो यह एक process है जिसमें manager क्या करता है, जो भी आपके workers हैं, उनको goal achieve करने के लिए, जो pre-determined goal है, आपने बनाया है ना, एक planning में goal बनाया है, कि इस goal तक पहुँचना है, जो pre-determined अपना goal था उस तक पहुँचने के लिए, जो manager क्या है, एक process से गुजरता है आपको instruction देता है, guide देता है ठीक है न, आपकी performance को देखता है तो यह सारा का सारा किस में आता है directing में, और directing में क्या include होगा, यह ध्यान रखना है, दिसा निदेश में एक तो होता है leadership, क्योंकि manager क्या होता है, quality leadership होती है तभी तो आपको direction कोन दे रहा है आज कर direction कोन देता है, leader ही तो देते है न, कहां से direction मिलती है यह करना चीए, वो leader हो गया motivation भी होना चीए, ठीक है अकेला leadership से काम नहीं चलेगा यह एकदम से कहके चलेगे यह करो लेकिन आपको उपरोपर एक motivate भी करना पड़ेगा अभी प्रेणा भी जगानी पड़ेगी और communication भी अच्छा होना चीए यह involve करता है, किसमे अपने इस जो letter वाला, इस letter में जो है, यह क्या include करते हैं तीन leader, motivation और communication किसमे directing में, आगे बात करते हैं अगर next बात करें that is coordination या controlling ठीक है, जो CEO से बना है और finally में manager क्या करता है आप controlling करता है या फिर coordinate करता है और surety देखता है कि आपने वास्तों में जो employee ने action किया है वो ठीक है कि नहीं यानि कि आपने जो state किया था, goal किया था उस goal की तरफ पहुँच रहे हैं कि नहीं इस तरह की बातें वो देखता है यानि कि coordinate करता है या फिर उसका नियंतन करने की बात करता है और process क्या है controlling का, ये बहुत important है कैसे controlling करता है ध्यान रखना सबसे पहले तो establishment of standard जो आपने standard को इस्थापित किया था उसकी बात करता है कि हमने standard क्या बनाया था आप समझ गे ना मेरी आपने standard क्या बनाया था इसकी बात करता है, माल लो आपने standard बनाया था एक बहुत बड़ी factory लगाई थी और उस या वो organization की स्थाप्चा की थी और बहुत बड़ी factory में आपने standard बनाया था कि 10,000 chair बनानी है 10,000 chair बनानी है तो आप measurement of performance की बात करोगी कि कि इतने time में 10,000 chair बनी की नहीं बनी इसका measurement करोगे उसके बाद अगर बन गई है ठीक है appraisal of performance आपकी जो performance है उसका मुल्यांकन किया जाएगा कि बनी है कि नहीं बनी है ठीक है और नहीं बनी है तो क्या हुगा आपको taking correction action की बात होगी कि आपको क्या करना चीए था कहां correct करनी चीए थी ये बात होगी किसमे controlling के process में बहुत important है exam के point of view से ध्यान रखना है ठीक है friends आगे बात करते हैं आगे अगर बात करें आगे है R से reporting था और reporting में क्या होता है जो भी आपके पास information होती है जितना भी आपने अभी तक कुछ काम कर रहे हो वो information आपको एक तरह return में providing information ठीक है information provide करा देते है management ये क्या है reporting क्या है is the process जिसमें आपको क्या कर जाती है information provide करवाई जाती है आगे आप करो क्योंकि देखो information provide करवाऊगे return में तभी तो कुछ सुधार वाले चीज़ें ये सब बताया जाएगा ठीक है friends ये R से है और B से है budgeting ठीक है न और budgeting में क्या होता है क्या revenues है क्या expenses है आप कितना आता है कितना खर्चा होगा ये सारी बात किसमें कर जाती है budgeting में की जाती है ठीक है ना friends ये सारे के सारे functions की बात थी ठीक है न ये सारे functions की बात थी और इसके बाद में early contribution management में किन किन ने दो लोगों ने बड़ा अच्छा contribution दिया है बहुत बड़े दो नाम है एक तो taylor और एक है फियोल्स जो taylor का scientific management है इसमें एक बात मैं बता देता हूँ objective question है बहुत ज़्यादा executive type पेपर होता है तो objective type ही बात करनी चीए फ्रेंट्स जो taylor का scientific management है ना फ्रेंट्स वो actually में taylor ने उसी job करी थी उस job में वो middle में या फिर as a worker उन्होंने काम ही किया था तो उन्होंने ये कहा था भी किसी भी management में और किसी भी goal तक अच्छीव करने में जो middle लोग है और जो worker है जो low level के लोग है उनका satisfaction बहुत ही माइने रखता है क्योंकि वो ही performance करते हैं और उनी की performance से goal तक पहुंचा जा सकता है तो taylor ने तो ये बात करी थी इनका scientific management में एक तरह से उन्होंने बहुत बड़े level की बात नहीं करी थी top level के लोगों के लिए बात नहीं करी थी middle जो लोग है और low level के जो workers वगेरा जो काम करने वाले होते हैं उनके बारे में बात करी थी और फियोल्स के administrative management में फियोल्स ने जो बड़े-बड़े officer यानि की top level के जो management करने वाले थे जो परसासनिक अधिकारे थे उनके बारे में फियोल्स ने बात करी थी ठीक है न फ्रेंट्स तो आप थोड़ा सा इसमें keyword पकड़ लेना की tailor ने तो क्या किया था जो low level के या फिर जो middle में लोग थे उनके बारे में बात की और फियोल्स ने top level के लोगों के बारे में बात करी ठीक है फ्रेंट्स ये था इसके बारे में और अब क्या करते है principle क्या है management के आपको क्या है थोड़ा थोड़ी चीज़ें इसमें याद करनी है Henry Fjol जी थे उन्होंने सिधान्त दिये थे अपनी एक book थी Henry Fjol की इस book में उन्होंने 14 principle बताए थे management के 14 principle बताए थे management के फ्रेंट्स वो कौन-कौन से है 14 principle में एक था सबसे पहले यानि कि आप मेरी बास समझ रहे हो नहीं मैं क्या कह रहा हूँ यानि कि जो भी management है परबंद है वो किन-किन principle पे काम करेगा किस की सिधान पे काम करेगा तो सबसे पहले division of work चोधा में सबसे पहला क्या है division of work यानि कि आपको काम का division करना पड़ेगा तभी तो management चलेगा balance करना पड़ेगा authority और responsibility के अंदर यानि कि जो आप उत्रदाइतवे दे रहे हो और जो power दे रहे हो उनके बीच जो यानि कि authority यानि कि अधिकार दे रहे हो अब आस समझे हैं जहाँ पर fundamental right है वह fundamental duties भी है तो यहाँ आगर polity की बात करें तो ऐसा भी तो है na fundamental duties के साथ fundamental rights भी तो है आपके ठीक है तो आगे तीसरा है discipline भी होना चीए ठीक है चोधा principle नहीं है यह management के बड़े चिछी बाते हैं सारी unity of command और unity of direction होना चीए unity of command का मतलब है जहा एक व्यक्ति से या एक top management से ही मिलना चीए यानि कि बहुत से लोग कोई लोग अगर order देने की कोसिज करेगा तो वहाँ पर बड़ी दिक्कत हो जाएगी कि कौन से order की काम करेंगे unity of command होनी चीए और unity of direction होनी चीए यानि कि unity of direction की बात करता हूँ मैं यानि कि जो भी organization में काम कर रहे हैं किसी भी एक goal के लिए वो काम भी उनका एक जैसा ही होना चीए देखो इसमें एक पूरा table बनाई है unity of command और unity of direction में तो ये चीज पढ़े के देखो आप unity of direction में कहा है the principle lead to all the member of your organization towards a common goal under the one head one plan rule यानि कि common goal के लिए जो काम कर रहे हैं वो ठीक है न एक common goal के लिए काम करेंगे सारे unity of direction यानि कि सारों की direction एक होगी common goal के लिए काम करेगी और वो भी एक हैड जो एक हैड होगा और एक plan होगा तबी तो unity of direction होगी और इसमें क्या है unity of command में क्या है ये क्या है जो report and receive order from only one superior and to whom they sell भी accountable यानि कि वो उसी के परती ज्वाब देहितार रखेंगे चीक ह जादा नहीं है बस आप ये ध्यान रखना कि command में क्या होता है और direction में क्या होता है command तो क्या होता है कि personally जहां से आपको command मिल रही है वो एक person से मिलना चीए और unity of direction में क्या है कि जो सब मिलके common goal की तरफ काम कर रहे है वो भी एक plan से ही काम करें और उनको भी command मिले वो एक से म बादूँगा आप मुझे वोट्सअप नीचे जो वोट्सअप नंबर है उस पे वोट्सअप नंबर लिखे आप एक मैसेज कर देना कि हमें PDF चीए या फिर टेलिग्राम लिंक पर क्लिक कर देना कि मुझे ये PDF चीए मैं टेलिग्राम पर भी डाल दूगा ठीक है ना फ्रें से बढ़ जाते हैं duplication efforts नहीं लगते और resource का wastage नहीं होगा क्योंकि सबकी direction एक होगी तो ठीक है ना और इसमें भी क्या है conflict से बढ़ जाएंगे क्योंकि multiple command होगी तो पता नहीं लगेगा कि कौन सी command पर हम काम करें ठीक है ना friends तो ये बात थी अगर next बात करें जो 14 में छटा है subordination of individual interest to the general interest यानि कि हमें ना individual interest से बढ़ के कहां जाना है general interest की तरफ जाना है दो लोगों का बुरा हो तो सो लोगों का भला हो तो वहां जाना चाहिए तो rule ही कहता है और rumination का मतलब होता है प्रासर्मिक देना उसको proper प्रासर्मिक दिया जाए उसको proper महन ताना दिया होती है कि वहां से command मिले इनको एक centralization की भी जरूर होती है जैसे पॉलिटी की बात करें तो centralization भी है center government है ठीक है तो वैसा होना बहुत जरूरी है किसी संस्ता को चलाने के लिए किसी देश की भी बात है तो management भी तो एक organization भी पूरा एक center नहीं हो गया तो उसमें भी centralization की कही जरूरत होती है एक है scalar chain वो 14 में ही पढ़ रहे है तो scalar chain में क्या होता है फ्रेंट्स scalar chain में actually में क्या है कि जैसे मानलो ये top है A वाला जो है न वो top management है यहां पर तो अगर scalar chain ये कहता है जैसे G को M को information देनी है तो ऐसे चलेगा G पहले F को देगा ऐसे देगा फिर information देगा फि ये time consuming हो सकता है ना फ्रेंट्स अगर G को मानलो N को देना है तो यूँ घूम के आएगा वो तो B को देना है तो यूँ जाएगा P O को Q को देना है या N को देना है तो यूँ जाएगा तो इसमें क्या होता है time consuming भी हो सकता है ना बहुत जादा कोई ऐसी चीज हो जो organization के गैंग प्लेंग की बात की गई है कि बहुत ज़्यादा ज़र्दतोर ऐसा लगता है कि ओर्गेनाइजेशन के लिए बहुत जरूरी यह सुचना है तो गैंग प्लेंग के according एक ब्रीज बना के F.A.O.P को यहां से direct भी सुचना दे सकता है यह आपको ध्यान लखना है objective जो क्यूशन है उसमें पुछा जा सकता है कि गैंग प्लेंग और ब्रीज का क्या मतलब है ठीक है तो यह थोड़ा सा आपको ध्यान लखना है ठीक है F.A.O.P. बात समझ गए ना बिलकुल चित को शान्त करके relax हो के सुनना है friends और 10 क्या है order क्या है क्या है order इन 14 में ही पढ़ रहे हैं order में क्या होता है कि proper order में होना चीए हर चीज proper order में होगी तभी काम करेगी क्योंकि जो भी physical और social order है human resource है जितने भी है यानि कि right person should be on right place है ना right जो पर ऐसा नहीं है आपको कोई technical knowledge है और आपको marketing का काम दे दिया कैसे कर पाओगे marketing का knowledge है technical का काम दे दिया कैसे कर पाओगे यानि कि proper एक order होना चीए जो management में महारत हालत है वो management में काम देना चीए जिसको marketing का काम अच्छा आता है वो marketing का काम देना चीए CA का काम है तो उसको accounting का ही देना चाहिए there should be a proper order ठीक है ना friends equality आपको पता है अगर equality होगी management में समानता दरसाई जाएगी तभी तो management अच्छा माना जाएगा अगर आप un equally किसी के behave कर रहे हो या कुछ भी कर रहे हो तो आपसे काम नहीं करेगा आपका staff ठीक है ना तो equality भी ज़रूरी है stability of tenure और personal actually में क्या होता है कि जो higher authority है कई भी आप अच्छे position पे बैटे हैं तो हम कहते हैं न कि इसका कार्यकाल 5 साल है इसका कार्यकाल 4 साल है इसका कार्यकाल 10 साल है ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि उसकी tenure को fix किया जाता है क्योंकि अगर देखो tenure को fix नहीं किया गया और उसको ये बोल दिया गया कि आपको तेरे को हम कभी भी निकाल सकते हैं अगर एक बात बताओ ये भावना अगर कभी भी निकालने वाली उसके दिमाग में रहेगी तो वो अच्छे decision नहीं ले पाएगा उसको डर लगेगा hard decision में कि कहीं ऐसा ना हो जाए कि मैं decision से कोई staff नराज हो जाए मेरे higher authority नराज हो रहा है और मुझे निकाल दें तो इसलिए वो bold decision नहीं ले सकता चाहें वो bold decision अपनी organization के लिए अपने management के लिए अच्छे हो लेकिन फिर भी नहीं ले पाएगा because of उसको डर लगेगा तो इसलिए आपको stability देनी पड़ेगी 10 year कि इतने time तक आप रहोगे actually में क्या होता है ऐसा भी नहीं है कि बहुत जादा stability से वो काम ना भी करें ऐसा भी तो हो सकता है ठीक है ना लेकिन ना भी करें इतना negative लेके हम किसी भी management को किसी भी organization को अरण नहीं करवा सकते तो positivity से अगर लेके चलें तो हमें stability तो आपको देनी ही पड़ेगी क्योंकि management में जितना अच्छा communication होगा जितनी ज़्यादा stability होगी किसी भी organization में तो properly management काम करेगा ठीक है ना और initiative में क्या है कि आप जो भी आपके पास काम कर रहे हैं जो भी आपके पास worker हैं जो भी आपके पास staff हैं उसको initiative लेने दीजिए है ना ज़रूरी नहीं है कि आप उनकी चीजों को मानें लेकिन आपको आप उनको motivate करें कि वो initiative ले जिससे हो सकता है कि आपकी organization बहुत अच्छा develop कर जाए और 14 है 14 है आपको aspirate e-cops actually में UGC net इसका मतलब पूछ लेती है बहुत बार पुछा है objective questions में कि यह क्या है यह actually में French की एक phrase है French phrase है यह और इसका मतलब होता है group spirit यानि कि पूरे summum मिलके यानि कि एक तम group में मिलके काम करने की जो भावना होती है वो क्या होती है aspirate e-cops यह किसमें है French में इसको यह बलाता है जैसे इंगलिस में group spirit बोलते हैं असमुह में काम करना ठीक है एक साथ मिलके काम करना that is speedy cops यह ध्यान रखना है यह बहुत important है ठीक है यह बहुत ही important है आगे बात करते हैं friends अगर next बात करें यह अपना जो first topic था यह first topic complete हो गया है friends हमने पांस topic की बात करें थी ना management में तो यह अपना first topic क्या हो गया अब second topic के बारे में हम बात कर रहे है तो second topic क्या है और्गिनाइजेशन की structure formal and informal organization span of control अगर UGC की बात करें span of control पूछ सकता है क्या मतलब होता है objective question बनने की बहुत ज़्यादा संभावना रहती है बहुत अराम से बन सकता है कि span of control का क्या मतलब है organization structure की बात करें तो पूछ सकता है कि formal और informal organization structure में क्या difference होता है तो एक table बना दी गई है और मैं फिर कह रहा हूँ PDF चीए तो आप मुझे telegram link पे मिल जाएगी मुझे direct whatsapp करके मांग ले ना मैं आपको send कर दूँगा तो organization structure हमने पीछे भी postcode में भी बात करी थी friends organizational structure में बात की थी ना postcode में की भी क्या-क्या है कौन किसको allocate कौन सा काम करना है कौन किसको coordinate करेगा कौन किसको supervision करेगा यह सारी की सारी एक organization की structure होती है तो यही organization structure है और इसकी formal और informal organization की बात करें तो एक table की according बात कर लेते हैं formal जो group होता है यह द्धान रखना यह बड़ा अच्छी है formal जो group होता है formal क्या होता है ओपचारिक क्या होता है ओपचारिक और informal होता है अनोपचारिक जैसे communication में भी पढ़ते हैं formal communication, informal communication formal communication का होता है अपचारिक संचार होना, यानि कि लिखित में कोई चीज होना, बिल्कुल strict rule and regulation के according कोई चीज होना, that is formal, informal होता है अनोपचारिक ऐसे ही बात कह दी, कहते हैं नार informally ये बात बोली गई है, that is informal तो इसमें क्या है, ये हमें पढ़ता है तो formal जो group होता है जो organizing में, ठीक है formal जो organization structure में बात करें तो formal group होता है, उसका objective क्या होता है क्योंकि देखो formal क्या है, अपचारिक है complete वो क्या से होगा, task से विल्कुल काम उसको पूरा कराना है जो goal दिया है, ठीक है और informal क्या होता है, member की satisfaction पे ज़्यादा ध्यान दिया जाता है यानि कि member की संतु informal है ना तो satisfaction पे ज़्यादा ध्यान देते है origin इसकी कहां से हुई है, formal की ये इसकी तो top management की बात करता है ये भी management में ये चीज होने चीए ये इसकी origin में management से ही होई है formal group की, और बात करें informal group की तो ये individual members पे depend करता है पूरा का पूरा, ठीक है structure इसकी formal होगी, यानि कि अपचारिक, इसकी अनपचारिक होगी और orientation क्या होगा, इसका पूरा का पूरा task oriented होगा, formal में काम करना है, इसी इसी बात है, उपचारिक क्योंकि सारी चीजे return में है और इसमें होगा relation oriented, क्या होगा relation, संबंद बनाने से संबंद क्योंकि satisfaction की बात करी है, ना friends ठीक है, तो ये formal authority होगा influence किसे होगा, और ये personality से influence होगा, ठीक है क्योंकि किसकी बहुत ज़्यादा ऐसी personality होती है, जो ज़्यादा satisfaction की तरफ, social की तरफ ज़्यादा ध्यान देता है, और leadership में, इसमें formal leader होगा, जो management की तरफ से होगा, बिल्कुल formal leader होगा और इसमें informal leader, इसमें कोई भी leader बन की आ जाता है, कोई बात ने, जिसका relation अच्छा है, ये सारी की सारी बात होगी इसमें, organizing में, और control formal control होगा, उसमें social sanctions होगे, थोड़ा सा वहाँ पे keywords पकड़ लिए होगे, आपने बस बहुत ज़्यादा तो इतना कुछ रामाइन थी ही नहीं friends, अगर बात करें tall or flat structure ये बड़ा अच्छा है किसी भी organizing में tall or flat structure की क्या बात होती है तो tall structure एक तरह से एक तरह से क्या होती है, vertical structure होती है tall structure क्या होती है, vertical ये हो गया, यानि कि ये मालो top management हो गया, इसके नीचे with subordinates हो गये, ठीक है न, बात समझ रहे हो तो top management में narrow span of management होता है इसको बोला गया narrow span of management, narrow span of management में क्यों बोला गया है, क्योंकि इसमें जो superior होगा ठीक है न, यानि कि हर एक subordinate के उपर एक superior है न, तो एक या दो हो सकते हैं, बहुत जादा नहीं होगा यानि कि narrow होगा, बहुत broad नहीं होगा, बहुत लोग नहीं होगे same level पे, एक level पे एक या दो लोग होगे यानि कि narrow span of management बात समझने ये बहुत important है और large number of management level इसमें देखो management level तो बहुत large होगे, कई सारे management level हो सकते हैं, बात समझ रहो न, उसके बात करें, fast communication की भी बात रहती है fast communication क्यों बोला, यहाँ पे आप बात समझने न fast communication यूँ बोला, क्योंकि ये narrow span है, यहाँ पे एक दो लोग ही हैं, same level पे, तो communicate होने के लिए बहुत ही fast हो सकता है, फटा-फट communication पहुंच सकता है, ठीक है न, और close supervision है एक दूसरे का supervision बड़ा close है, देखो है न, बात समझ रहे हो न, क्योंकि एक के उपर, बहुत ज़्यादा लोग supervision नहीं कर रहे हैं, एक या दो हैं, उससे उपर वाले level पे ठीक है न, friends, उसके बाद में ये तो advantage थे, अगर disadvantage की बात करें, तो क्या होता है ये एक high cost है, ठीक है न, high cost है, too much control बहुत ज़्यादा control हो सकता है, सरपई बैठा हो कोई, ठीक है, और एक इसमें है excessive distance between lowest level और highest level जो lowest level और highest level के 20 का distance है न, friends, वो बहुत ज़्यादा है, क्योंकि एक यहाँ बैठा है और एक यहाँ, यहाँ बैठा है, तो यह जो distance है यह बहुत ज़्यादा है, यह थोड़े disadvantage है, ठीक है, friends, तो आगे बात करते है तोल हो गया उसके बाद जो flat है, flat structure की बात करें, तो flat structure एक तरह से horizontal structure होती है इस तरह से, ठीक है न, यह structure flat है, flat structure है, तो इसमें क्या होता है, यह एक पहली बात तो इसमें level है, वो reduce कर दिये है, है न, उसमें तो level थे न, इसमें level का क्या हो गया, reduction हो गया, इतने level, नहीं है more decentralization है, ज़्यादा decentralization है, weekend recurrent ज़्यादा है, क्योंकि एक level पे कई सारे आदमी बैठ जाते हैं, ज़्यादा decentralization है, इसमें, ठीक है delegation of authority बहुत ज़्यादा है इसमें, delegate कर देते हैं authority को क्योंकि आपको मैं यह कहा हूँ, एक level पे कई सारे आदमी बैठे हैं, तो आप delegate कर सकते हो, authority को, यानि कि अपनी power, ठीक है, clear policy बनाने में कड़ी help मिलती है, requirement of highly trained managerial, personal, इसमें highly trained चीए, क्योंकि same level पे कई सारे बैठे हैं ठीक है, तो highly trained चीए, यह थोड़ा सा इसका क्या है, हम कह सकते है disadvantage है, friends, ठीक है और tall और flat में से question आता है, objective type question बनने की बहुत ज़्यादा संभावना है, friends तो इसको अच्छे से देखना की, आप से सिधा पूछ लेंगे, कि narrow spam किस में है, बताना narrow किस में है, tall में है या फिर flat में है, tall में है तो इस तरह से question बन सकते हैं, objective थोड़ा ध्यान रखना है, आगे बात करते है, forms of organizational structure, किस-किस form में हो सकता है, organizational structure किस-किस प्रारूप में, एक है line organizational structure, line organizational structure का क्या मतलब है, friends line organizational structure का मतलब ये है, friends, कि जैसे चलता रहे न, कि एक supervisor होगा, और उसके नीचे supervision होगे, बिल्कुल line में चलने वाले चीज़ होगी, यह सबसे oldest और simplest form है, organization की, सबसे पुरानी और सबसे simple है, यह ध्यान रखना है, यह बहुत है, और इसमें क्या होगा, authority care flow from top most person in the organization to the person in the lowest, यानि कि top most के पास बहुत ज़्यादा अधिकार होगी, यही बात हो रही है, चीख है, और उसके बाद बात करें है, जो line organization है, वो दो तरह की है, एक तो pure line organization और एक departmental line organization, pure line organization तो जो हमने line वाली बात करी थी, जैसे की example की बात करते हैं, यह production manager है, क्या है, यह production manager है, और यहाँ पर forman A, forman B, और forman C है, निचे worker है, ठीक है, तो अब क्या है, pure line organization में माल लेते हैं, हमें क्या है, textile industry है हमारी, क्या है, माल लेते हैं, textile industry है, कपड़ा बनाने का उध्य हो गया, और हमें कुछ jeans बनानी है, paint बनानी है, jeans बनानी है, तो यह जो forman A है ना, इसको भी, यह भी क्या कर रहा है, पूरे के पूरे jeans का production कर रहा है, यह भी पूरे के पूरे jeans का production कर रहा है, ठीक है ना, और यह worker से काम कर रहा है, यानि कि हर एक group, पूरे पूरा production कर रहा है, ठीक है, यह किस में है, pay all line organization में, ध्यान रखना, यहां से आपको पकड़ने के कोसिस करना, यह थोड़ा department और इसमें फरक आएगा, यहां पर पूरी की पूरी jeans 4man A बना रहे हैं, पूरी jeans 4man B बना रहे हैं, पूरी की पूरी jeans 4man C बना रहे हैं, लेकिन जो departmental line organization है, जो इसका second है, B है, जो नीचे मैंने लिखा हुआ है, यह departmental line organization है, इसमें क्या होगा departmental में, actually मैं इसमें क्या है, different department बना दिये जाएंगे यानि कि foreman A के अलावा और departments बनेंगे यानि कि ये department बन गया ये department पूरी jeans नहीं सीलेगा ये department क्या करेगा कि ये कपड़े को सीधा पहले सीलेगा, ये हो सकता है कि उपर वाला belt वाला हिस्सा बनाएगा और ये हो सकता है कि फिर बाद में complete करेगा यानि कि हर एक को department में specialization के according काम को distribute कर दिया है इसलिए जो branded चीजें होती है वहाँ पे ज़्यादा तर departmental organization की तरब ध्याद दिया जाता है क्योंकि हर एक को specialist को काम करने के लिए दिया जाता है ऐसा नहीं कि complete तुई करके दे दे कोई भी production हो जैसे आपका chair बनाना है तो chair का हत्ता कोन बनाएगा पाउं कोन बनाएगा different department की formation की जाती है इन department line organization में लेकिन pure line organization में ऐसा नहीं किया जाता ठीक है pure line organization में complete काम किया जाता है और ये जो suitability है जो line organization की ये किस की होगी जो small organization होगा छोटी organization होगी simple routine operation होगा क्योंकि बहुत पुराना है ये ठीक है और ये बिल्कुल simple बाते हैं इसको आप देख लेना friends बहुत ही simple है ठीक है उसके बाद अगर बात करे हम इन में difference पूछा जाता है line and staff organization structure है और एक आगे और भी पढ़ेंगे तो line and staff को पहले पढ़ते हैं line and staff organization structure में क्या होता है कि जो भी आपके पास यानि की higher authority है management में top management है या हर level पे क्या होग एक assistant रख देते हैं उसकी सहायता के लिए उनकी सहायता के लिए क्या लिख दिये assistant रख दिये ठीक है न यह pattern in which staff specialist या expert advise manager to perform their duties यानि की expert को रख दिये manager के पास कि वो मतलब कुछ राय देने के लिए advise देने के लिए लेकिन याद रखना है line and staff organization structure में जो line manager है ठीक है न वो माने या ना माने उस पे depend करता है line and staff organization structure में line manager में और may not use their specialist knowledge but not mandatory यूज कर सकता है और ना करे यह mandatory नहीं है यह कोई pressure नहीं है manager पर कि करना ही करना पड़ेगा ऐसा नहीं है किसमें line and staff organization management structure में organization structure में और इसमें जो next वाला देखे इसी को पहले कर लेते हैं line and staff organization chart का है जैसे chief executive officer है CEO है ठीक है तो इसमें कुछ specialist डिखे है जैसे economic specialist यह है और यह legal advisor है तो यह माल लेते है यह marketing manager को भी कुछ-Kुछ advice दे रहे है और यह production manager को भी कुछ advice दे रहे है और legal advisor है production manager को भी depend on finance manager ठीक है यह किसमे है line and staff organization में है और आगे वाला जो हम पढ़ रहे हैं आगे वाला है friends क्या है आगे वाला है यह suitability किसमे है medium और large organization के लिए जैसे line वाला किसमे था small के लिए था और यह थोड़ा सा medium और large organization होगी उसी में तो expert रखे जाएंगे specialist रखे जाएंगे अगर आपके organization ही छोटी है तो इतना specialist आपके पास इतना budget ही नहीं होगा ठीक है और क्योंकि इसके लिए तो high cost चीएगी आगे बात करते हैं friends आगे है functional organization structure तो मैं कहरा था नए difference पूछ सकते हैं तो functional organization structure और जो staff वाली बात हुई थी पीछे में उसमें जो specialist राय दे रहे थे वो मानना जुरूरी नहीं था किसी भी manager के लिए लेकिन functional organization structure में ये difference है कि इसमें deny नहीं कर सकता जो manager होगा उसको बात माननी ही पड़ेगी friends ये difference है में याद रखना line manager cannot neglect stop specialist advice इसमें advice माननी ही पड़ेगी उसको neglect वो नहीं कर सकता friends ये आपको ध्यान रखनी है exam के point of view से objective subjective paper होता तो कुछ और बहुत सारी बात हैं होती लेकिन ये objective paper है तो इतनी ही बातें बहुत हैं friends ठीक है आगे बात करते हैं आगे है divisional organizational structure divisional organizational structure में क्या है friends इसमें क्या हुआ है जो भी आपकी organization है इसको छोटे-छोटे organization में बांड दिया है क्या कहा है एक बड़ी organization है इसको छोटे-छोटे organization में बांड दिया है लेकिन याद रखना but each smaller organization is not completely independent कोई भी organization में एक बड़ी organization है बहुत बड़ी उसको छोटे-छोटे organization में बांड दिया है तो ध्यान रखना कि वो छोटे organization complete organization नहीं है वो एक दूसरे पर dependent है friends ठीक है ना ऐसे नहीं है कि वो बिल्कुल completely independent है वो एक दूसरे में dependent है और वो क्या है part है उस organization का ठीक है ये ध्यान रखना है divisional organization structure में याने कि छोटे-छोटे structure बना दिया जाते हैं लेकिन वो independent नहीं होते हैं एक दूसरे से dependent होते हैं जैसे production A है ठीक है ना production A division है production B division है production C है production D है ये एक बड़ी organization थी इसमें बना दिया ऐसे छोटी-छोटी organization दे को ये research department ये बना दिया इसमें भी research department ये बना दिया लेकिन ये completely ये मत मान देना कि ये पूरा independent हो गया ये independent नहीं है ये इस पर depend है ये इस पर depend है ये एक दूसरे पर depend है तब ही पूरी organization बनती है ये divisional में आपको ध्यान रखना है friends ये keyword है आपको ध्यान structure बनाना और आपको पता है project आते रहते हैं खतम होते रहते हैं तो इस तरह कि जो structure है project organization structure वो एक temporary structure है कैसी structure है friend temporary structure है ये exam के objective exam के recording बड़ा अच्छा question बन सकता है तो ये याद रखना जैसे आपके पास project ये आया था ठीक है project 2 आया तो इसके लिए manager रख दिया project manager तो ये कोई permanent structure नहीं है जैसी project खतम होगा structure गाएब हो जाएगी फिर project आगा फिर structure बन जाएगी तो permanent नहीं है ये temporary है ठीक है ना friends आगे बात करते हैं friends और ये भी objective अच्छा question बन सकता है matrix organizational structure matrix organizational structure पूछा जा सकता है कि matrix organization structure क्या होती है तो जो project structure है और जो functional structure है उसको दोनों को मिला दें तो वो कौन सी structure हो जाती है matrix organization structure हो जाती है exam के point of view से बहुत ही battering question बन सकता है कि matrix organization structure के बारे में कौन सी बात सच है तो ये बात सच है कि project structural plus functional structure क्या होती है section होती है friends ठीक है अब बात करते है span of control के बारे में किस के बारे में span of management के बारे में और span of management क्या कहता है friends देखो कि एक जो superior होता है एक superior होता है उसके नीचे कितने subordinate काम कर सकते हैं properly यानि कि एक superior authority होती है कोई भी superior आदमी है कोई superior बैठा है वो कम से कम या maximum span of management यानि कि एक जो supervision है एक superior है वो कितने लोगों को supervision कर सकता है ठीक है number of subordinates which should be put under one supervisor या one superior के अंडर जो रखे जाएंगे तो यह होता है span of management याद रखना है यह चीज़ प्लीज सिधा सा मतलब पूछा जा सकता है objective question है objective paper होता है तो what is the mean of span of management तो आपको यह बात बोल देनी है ठीक है और determination of span of management कैसे होगा तो आपको पता है देखो हर एक superior होता है वो different different ability रखता है क्योंकि हर एक की अलग facility होती है हर एक का अलग attitude होता है हर एक की अलग leadership quality होती है हर एक का अलग motivational होता है हर एक का अलग communication होता है तो कितने को वो करका पाएगा वो तो हर एक supervisor की क्या होगी या हर एक superior की different different ability होगी ठीक है ना friends तो लेकिन कुछ जो traditional जो है classical जो writer है उन्होंने suggest किया है कि जो ये 3 से 8 subordinates को अच्छे से manage कर सकते हैं 3 से 8 ना तो बहुत ज़ादा हो ना बहुत कम हो तो ये कहते हैं 3 से 8 subordinate हो तो ये भी question आपका objective बन सकता है इसको भी आपको ध्यान रखना है ठीक है friends आगे बात करें बिल्कुल समझ आ रहा होगा आपको कोई दिक्कत तो नहीं है ठीक है उत्तरदाइत्व है और authority क्या होती है आपको अधिकार यानि की power आपके पास ये आपका उत्तरदाइत्व है क्या है उत्तरदाइत्व है और ये आपको authority है ये आपको power है ये आपको अधिकार होती है तो मैंने कहा ना आपको जहाँ पे उत्तरदाइत्वे दिये जाएगा वहाँ पे अधिकार की भी तो जुरुत होगी ठीक है इसमें हम पढ़ेंगे Delegation of Authority and Decentralization इसकी बात आप में करनी है Delegation of Authority क्या होती है यह राजस्तान Administrative Services के मेंस के लिए भी बहुत important चीजें है ठीक है ना जो student मेंस की बोला जाता हो ठीक है ना तो यह कोई Assign Activities होती है जो Activities आपको Assign की जाती है वो है Responsibility उत्तरदाइत्वे यानि कि आपको ये काम करना है ये बात लिखनी है, सोचना है, कुछ भी Ideas देने है तो वो Mental हो जाएगा ये काम आपको करना है, that is Physical हो जाएगा और Authority क्या होती है The Power and Right of a Person जो आपको Power दिये जाते हैं, वो होते है Authority आपको अधिकार ठीक है ना Friends, तो किसी भी Authority में, Organization में क्या-क्या Authority हो सकती है, हम बात करते हैं एक तो Authority of a Position किसी को Position की According Authority मिलती है किसी को Technical Authority जो Technical Staff से जुड़ा होगा जो Technically Knowledge रखेगा, उसको Technical Authority मिलेगी, Legal Authority यानि कि कोई जैसे Law में Expert रहेगा, उसको Legal Authorize किया जाएगा, Legal Authority होगी, Formal Authority होगी, ठीक है, Operation से जुड़ा, Operational Authority होगी, Authority of Knowledge हो जाएगी, जैसे C.E.V. अगेरा होते हैं, उनको Authority of Knowledge की बात होती है तो ये Different-Different Situation के According है, Different-Different Position के According, Different-Different Knowledge के According, Different-Different Specialization के According, Authority दी जा रही है ठीक है ना, Friends? आगे बात करते हैं Next है एक है Authority और एक Responsibility हमने बात करें न, एक Basic Difference तो आपको समझ में आई गया है, लेकिन फिर भी क्या है Meaning क्या है, ये तो Right है Office Superior to Give Order to Other एक Right है, ठीक है, और ये है An Obligation to Perform the Assigned Duty ये तो Duty है, करतव्य है जो करना होता है, और ये Right है अधिकार है, ठीक है, तो आपको ये बात समझ आ गई होगी, ठीक है, ये इसका आप PDF ले ले लेना मुझसे, ये Simple से हमने Divide की हुई है तो ये Question तो आप से Objective पुछे, तो इसमें से पढ़ लेना, कोई वो नहीं है तो ये देख लो, ये सिधा सा पुछ सकते है कि जो Responsibility और इसमे Flow क्या रहता है, तो आपको पता है, ये Top to Bottom रहेगा क्योंकि Top वाला ही तो आपको Duty देगा कुछ करने को लिए, है ना, ठीक है ना और ये Bottom Level to Top हो जाता है, ठीक है, ये सारी की सारी बाते आप पढ़ लेना, Responsibility और ये क्या होगा, Order कौन देगा, आपको कहां से मिलेगा, ये सारी बाते होगी ठीक है Friends, ये तो बिल्कुल Basic बाते हैं आपको पता है, ये इतने तो आप बहुत समझदार और इस Topic को तो बहुत पहले से आप पढ़ रहे हो, प्लस बन से पढ़ रहे हो, ठीक है ना Friends, आगे इसी में हैं Delegation और Decentralization की बात करते हैं Friends, Delegate करना क्या होता है किसी की, जैसे Delegate, मैं कोई Position पे हूँ ठीक है ना, और मैंने आपको काम, मेरा काम आपको दे दिया Assign कर दिया, कि आप ये करिया That is a Delegation, ठीक है Decentralization क्या होता है Weekend Recurant होता है, Decentralization क्या होता है, पूरी की पूरी Organization में किया जाता है, यानि कि एक तरह से कह सकते हो, कि जो Delegation का End Result है ना, That is Decentralization मैं ये बात करता हूँ, जैसे अगर इंडिया की, अगर Political Science की बात करें, तो उपर-उपर क्या Central Government है, फिर State Government है और फिर Local Government है, है ना जो Local Government की आप बात करते हो वो है, सबसे पहले केंदर सरकार राज्य सरकार और जो स्थानिय सरकारे हैं इसी तरह तो देश चलता है, ऐसी तरह है अपने देश में, ठीक है, ट्राइलेयर है ना, तो अब क्या है, कि जो जब Local Government बनाए गई तो उसका मकसद है Decentralize करना, क्या करना? Decentralize करना, क्योंकि अगर, क्योंकि किसी की, ग्रामिन शेतर की, या किसी भी कसबे की समझ्या, तो ग्रामिन लोगों को, या कसबे में रह रहे ही लोगों को पता है ना, अगर सेंटर में बैठे हुए लोगों को क्या पता होगा, कि वहां क्या समझ्या तो इसलिए decentralization की जुरूत हुई यानि कि पूरी process को सही से चलाने के लिए यानि कि ये किसी भी काम को delegate कर दिया है उसका end result किस से मिलता है decentralization से मिलता है वीक केंदरी करन करने से मिलता है तो delegation में क्या है ये अच्छा difference है प्लीज आपको पढ़ना है ये delegation क्या है एक process है assigning authority from a superior to subordinate और decentralization क्या है an organizational process by which dispersal of authority take place through the organization ये through organization के होता है और it is the end result of process of delegation ये आपको ध्यान रखनी है decentralization में कि ये end result of the process of delegation है बहुत अच्छा ये table है friends इसको आप देख लेना please important है और एक ये कि जो delegation होता है वो must होता है delegate तो आपको काम करना ही पड़ेगा अगर किसी भी organization को ठीक से आपको चलाना है लेकिन जो decentralization होता है वो optional होता है क्या होता है वो optional होता है friends ठीक है आगे बात करते हैं friends आगे वाला chapter आपके लिए बड़ा important है ठीक है एक एक line की बात करेंगे motivation and leadership concept and theories ये देखो management की बात करने के निए निकले थे और आपको पता है हर एक चीज़ की management में जरत होती है आपको अपना जो staff होता है उसको properly manage भी आपको motivate भी करना होता है क्योंकि motivation के बिना कोई भी आदमी काम नहीं कर सकता और आप में leadership quality भी होनी थे तभी तो आपको motivate कर पाओगे आप है ना तो किसी भी management में बहुत ही important chapter है ये और आप किसी भी organization को चला रहे हो तो ये गुण होना आप में बहुत जरूरी है आप अपने staff को motivate किये करिए और lead करिए उनको ठीक है ना तो इसके कुछ concept है कुछ लोगों ने दिये है तो उनके एक basic बात करेंगे और एक-एक keyword की बात करेंगे जिससे ज़्यादा जहां से objective question बन सकता है वहाँ बात करेंगे तो motivation क्या होता है आपको खुद motivation को अगर हिंदी में बात करें तो अभी प्रेड़ना बोलते हैं क्या बोलते हैं अभी प्रेड़ना और motivation क्या है the process through which manager increase employee to be productive and effective कि कोई भी manager है motivation क्या होता है कि अगर management की बात करेंगे तब या manager की बात करने हैं मैं motivate करूँगा तो पढ़ाई म में काम आएगा ठीक है तो कोई organization चला रहा है manager तो हम की production की बात करेंगे तो यही कहता है कि कोई manager अगर किसी भी employee को क्या करता है encourage करता है किस के लिए productive के लिए और उसको effectiveness बढ़ाने के लिए that is motivation ठीक है तो motivation एक inner state है ठीक है ना motivation क्या है inner state है अंतरिक वो है कि अंदर से कुछ जजबा निकलता है ठीक है ना अपने goal को पाने के लिए ठीक है friends इसके बारे में क्या बोलें आप बहुत समझदार हो motivation का process क्या होता है सबसे पहले देखना सबसे पहले आप unsatisfied हो आपकी needs से unsatisfied हो बिलकुल आप शक है लेकिन आप ऐसंतुस्ट हो आपको tension हो रही है फिर आप effort लगाओगे उसको चीज़को पाने के लिए effort लगाओगे तो tension कम होईगी और satisfied ठीक है जो effort होंगे उसमें intensity direction और persistence होनी चीए यानि कि जो आप efforts लगा रहे हो वो बड़े intense होने चीए बड़े तीवर होने चीए direction proper direction में लगाओ यू नहीं है कि goal कुछ हो रहा है और effort किसी और direction में लगा रहे हो ऐसे होने से satisfaction नहीं मिलेगा ठीक है ना मैं ये बास समझ रहे हो जीवन में भी तो है ना actually मैं किसी को जयारफ करना है कि नहीं करना पता ही नी क्या करना है पता ही नी है ना इसलिए हमें satisfaction नहीं रहती उस position को पाने में भी बहुत से लोग top level पे जाके भी frustrated रहते हैं बहुत से लोग नीचे level पे रहके भी बहुत खुश रहते हैं इसका कारण क्या है top level पे चले तो गए लेकिन वो उनकी direction थी नहीं वाँ जाना ही नहीं था उनको है ना friends तो ये है और persistence यानि कि आपको regular काम करना पड़ेगा आपने goal तो बना लिया कि मुझे JRF करना है यहां से मुझे satisfy मिल ओना है भई लेकिन आप दो घंटे कभी पड़ लिये एक घंटा कभी पड़ लिया कभी पड़ा ही नहीं तो goal मिल जाएगा क्या consistency होनी चीए उसमें लगातार रूप से काम करना आना चीए तभी बात होगी ठीक है friends ये process था motivation का कुछ theory है motivation की exam के point of view स process theory content theory क्या होता है ये एक internal factor है जो आपको motivation के लिए influence या परभावित करता है internal factor आपके अंदर का ठेक है ना यानि कि जैसे आपको भूख लगी है को खाना चीए बस चीए खाना मुझे this is internal factor जो influence कर रहा है और ये process theory क्या होती है जो आप बहार से आपको कोई ऐसी चीज है जो motivate करती है आपके inner को जैसे आपका friend कुछ बहुत अच्छा कर रहा है तो आपको यार ये अच्छा कर रहा है मुझे भी कुछ करना चीए आपके inner motivation को जगाया उसने उसका यारफ हो गया मुझे भी होनाचीए मेरा भी होना चीए मुझे भी अच्छा करना है कुछ तो this is the process, इस प्रोसेस के थूरू आपका inner जागा है ठीक है ना बात समझ गए तो इस content theory में बहुत से बड़े बड़े ग्याता लोग हैं उन्होंने दिया है Maslow की need theory है Alfreds की ERG है और Mac Kellan है और Herzberg की है तो ये सारे और इधर Adam की equity है Wonks expectancy है और goal setting theory है इन सारी theories के बारे में हम बात कर लेते हैं इधर XY theory है तो सारे theories के बारे में जो important है exam के point of view से अप फटा-फट यहां बात कर देते हैं कि क्या बहुत ज़्यादा important है Maslow's need theory तो सबसे पहले तो याद रखना कि Maslow की आई कब सवतंतरता से पहले आगई थी आरश सवतंतर होने से पहले याद रखना रही 1943 में ठेक है ना Maslow की theory आई और Maslow ने एक rigid hierarchy की दी थी कि इसी की according होता है सब Maslow ने तो यह बोल दिया तो Maslow ने क्या एक hierarchy की दी एक यह बोला Maslow ने सबसे पहले का कि physiological needs होती है पहले तो सबसे पहले physiological needs होती है जैसे air की, water की, food की, sleep की clothing की, reproduction की यह आपकी क्या physiological need होती है और physiological need के बाद आदमी safety needs की तरफ जाता है यानि की personal security की तरफ, employment की तरफ जाता है फिर हो जाता है love and belonging की तरफ, यानि की socially वो अपने आपको जोड़ना चाहता है friendship वगेरा में हो जाता है फिर होता है esteem ठीक है, यानि की respect चाहिए उसको, ठीक है न, status, recognition चाहिए उसको, और फिर उसको top level में आ जाता है self-actualization, यानि की वो एकदम top पे ही पहुँचना चाहरा है जहां वो पहुँच सकता है, जैसे किसी ने सोच लिया, कि मुझे I.E.S. बनना है, मुझे power चाहिए ही चाहिए, यानि की desire to become a most that one can be, तो यह माना जाता है, कि इंडिया में I.E.S. is the top most माना जाता है, कि इंडियान administrative services में जाए गए, तो top में है कि वहाँ बनना है मुझे, that is self-actualization तो उन्होंने ये का कि इस hierarchy से चलता है, मासलो जी ने कहा और मासलो जी की कब आई, 1943 में ये याद रखना है, friends year भी पूछ लेते हैं, ठीक है objective paper है न अगर second की बात करें तो E.E.R.G. theory है E.R.G. theory 1969 में आई E का मतलब होता है existence और R का मतलब होता है relatedness और growth तो E.E.R.D.F.र्स में क्या हुआ कि मासलो ने तो का एक rigid hierarchy होगी ऐसी ऐसी होकी, तो E.R.G. theory है उसमें थोड़ा ससुधार किया, और 1969 में उन्होंने का कि इतनी rigid नहीं होती है इतना ऐसा नहीं है कि हर level level पे काम करेंगे, तो उन्होंने एक theory दी उसके बाद क्या कहा उन्होंने कुछ चीजों को मिला दिया उनके और उन्होंने existence को रख़दा, जहांपे मासलो के safety और physiological need दोनों को मिला के existence में लेके आए, और internal steam और social needs को उन्होंने relatedness में रखा, और self-actualization और external जो steam needs थी उसको growth में रखा, यानि कि जो मासलो की जो level थे, उनको कुछ mix करके उन्होंने दे दिया, उसमें सुदार आत्मों बात करके, और उन्होंने बात करी satisfaction, progression, frustration और regression की भी बात करी, उन्होंने कहा कि satisfy होने के लिए क्या करते हैं regression की तरफ, यानि कि नीचे ही खुश होने की, बहुत लोग खुश रहते हैं अपनी जोब छोटी या बड़ी जैसे भी उसके पास है, तो यह था तो इसमें difference क्या है, मासलो और ERG थियोरी में, तो इन्होंने ये कहा, जैसे उन्होंने तो हो चाता है, वो self-esteem भी चाता हो, self-actualization भी चाता हो ऐसा भी तो हो सकता है, एक साथ जुरूरी निए कि ऐसे ऐसे एक step by चाता हो तो एक बात थी, और उसने कहा कि कोई भी rigid hierarchy की नहीं होती इन्होंने कहा ERG ने, याद रखना और इन्हेंने कहा कि ये कोई भी person के लिए जरूरी नहीं है कि हर person के लिए same हो, ये vary करती रहती है, क्योंकि कोई हो सकता है नीचे के level पे satisfy हो, उपर के level पे frustrated हो जाए, आप बात समझ रहे ना मेरी, तो ये बात हैं थी friends इसमें difference की, ये आपको याद रखनी है, आ सकती है exam में और Mac Clint theory of need है, ये 1961 में आई और इसको achievement motivational theory बोलते है friends, achievement motivational theory में क्या है friends, इसमें तीन बाते हमें देखनी है, एक तो need for achievement, actually में क्या है, इसमें क्या करता है, वो कि उसको achieve करनी है अपना goal achieve करना है, और उसको कुछ भी समझ नहीं आ रहा, कि कोई कुछ भी समझ रहा हो, कोई कुछ भी जान रहा हो, मुझे कोई मतलब नहीं है, मुझे तो ये goal achieve करना है उसको fail होने से डर लगता है और वो कहता है कि risk ले लुगा लेकिन मुझे क्या है, उस goal को पाना है, this is the need for achievement और need for power में क्या है उसको power चीए, उसको क्या करने है ये demanding nature का है, उसको forceful, outspoken, hard-headed होता है ये, वो दूसरों को control करने की परवर्ती रखता है, this is need for power, और need for affiliation में क्या होता है, वो लोगों से प्यार करके, लोगों से सहानुबती करके ये, लोगों को मिला के चलने की सत भावना या भावना रखता है, यानि कि दूसरों से, मतलब प्यार से रहने की बात करता है, बहुत अच्छे से रहने की ठीक है ना, friends, तो ये need for affiliation है, याद रखनी है, friends, ये theories, ये keywords है, ये आपको ध्यान रखने है, और कि क्या बात करता है, ये ये कहता है, हाईजिन फेक्टर में, कि अगर ये फेक्टर, देखो, यहाँ क्या लिखा है, non-existent at work place, then they lead to dissatisfaction, यानि कि वो अगर है ना, अगर वो फेक्टर है, तो आपको motivate नहीं करते, अगर वो फेक्टर नहीं है, तो आप dissatisfy हो जाओगे, ये कहता है हाईजिन फेक्टर, मैं दोवारा बोल रहा हूँ, क्या कह रहा है, वो ये कह रहा है कि अगर इनका existent है, तो आपको motivate नहीं कर रहे हो, लेकिन अगर नहीं है, तो dissatisfaction हो जाएगा, आपको ऐस अंतुस्टी हो जाएगी कैसे, example के तोरे पे आप गर्मी में कुछ काम कर रहे हो, ठीक है न AC चल रही है, और आप काम कर रहे हो, बड़ी आसे कोई दिक्कर नहीं है, अब आपको AC होने का ऐसास नहीं है, आप AC होने बंद हो जाए, तो आप काम नहीं कर पाओगे, या नहीं होने से, आपको dissatisfaction हो गया, तो इस तरह के factor को बोलते है, hyzen factor, क्या बोलते है hyzen factor, यह याद रखना है फ्रेंट्स, और एक होता है जी motivator factor, क्या होता है तो hyzen factor में क्या है hyzen factor में पहले hyzen कोई समझ लेते है मतलब, आपका dissatisfaction high level पे है, तो इसको किस level पे ले जाना है, low level पे जो आपकी S12T बहुत high level पे आ गई है, वो किस पे ले जानी है आपको low level पे, जैसे hyzen factor कौन सा है, quality of supervision है आपका pay है, आपकी job की security है, आपकी physical working condition है, यह example पूछ सकते है कि नीचे लिख्यों में से कौन से hyzen factor है, तो यह factor है तो motivate नहीं कर रहे, लेकिन नहीं होंगे, तो dissatisfaction जुरूर हो जाएगा, job की security नहीं है, तो dissatisfaction हो जाएगा, बात समझ रहे हो ना, लेकिन अगर motivational factor की बात क्या करते है motivational factor में क्या आएगा हाइजन factor से जस्ट उल्टा आएगा motivational factor में क्या कहते है, increase in these factor will satisfy the employee and help improve अगर इन factors में increase करते हैं, तो वो motivate होता है satisfaction बढ़ता है और उसकी performance बढ़ता है but a decrease in these factor will not cause disinfection, अगर इस factors को हटा दिया जाए decrease कर दिया जाए तो वो dissatisfaction की तरफ नहीं जाएगा, जैसे बात करते हैं जैसे हम बात करते हैं friends जैसे आपको promotion है ठीक है न, अगर promotion है अपके पास तो क्या होगा, performance बढ़ेगी ठीक है, लेकिन नहीं होगा तो dissatisfaction नहीं होगा बात समझ रहे हो, opportunities है responsibilities है, achievement है यह सारे के सारी चीज़ें याद रखनी है इनका मतलब आपको याद रखना है और motivational factor में क्या होता है, आप highly, जब क्या होते है आपको job satisfaction जो low होती है, उसको किस तरफ ले जाना होता है highly satisfaction की तरफ है लेकि जाना होता है ठीक है, यह बात आपको ध्यान रखनी है ठीक है, अगर next बात करें motivational हो गया, हाइजीन हो गया XY theory 1957 में आई और किसने Douglas McGregor ने यह XY theory दी और XY theory में एक बात याद रखनो theory Y का मतलब है yes, ऐसे याद रखने के लिए X वाली तो cross है इसमें होता है yes वाली परवर्ती वाले लोग कि हाँ काम करना है तो करना है self motivated होते हैं, उसे को किसी चीज़ की जरत नहीं होती, काम करना है तो करना है yes, ठीक है न, यानि कि positive attitude वाले लोग होते है Y theory में और X में यह dislike वाक, avoid यह बचने की कोशिस करते हैं हर जगे से यानि कि बस cross वाले भात है ठीक है न, यह X और यह याद रखना कि किस-किस ने दी है, ठीक है न, friends यह आपको ध्यान रखना है और आगे process theory process theory की बात ही करी थी कि कौन-कौन से यह से process है जो आपको internally motivate करें, जैसे equity theory है, 1963 में आई थी by stick, Adams के दवारा यानि कि equity अगर बढ़ती जाए किसी भी management में या equity होगी तो आपको वास्तों में internally क्या करेगी motivate करेगी, याद रखना है expectancy theory, ठीक है न 1964 में आई, by Victor H. Vroom ने दिया था, और इसके according क्या है expectancy, इसमें क्या है कुछ expectation करते हुआ आप याद रखना, ये तीन variable है, इसमें main role करते हैं, बहुत important है, इसमें क्या कहते हैं, कुछ expect किया आपने, और उसमें आपने effort लगाए, और effort से आपने performance किया, ठीक है न, और इस performance से आपके पास क्या है, outcome है यानि कि instrumentality, ठीक है और इस balance मतलब outcome से आपको कुछ reward मिला, ये याद है न, याद रखना, instrumentality balance और expectancy का मतलब पुछा जा सकता है, friends ध्यान रखना, ठीक है न, यानि कि कुछ expectancy थी आपकी, उसमें effort लगाए, उसमें आपने perform किया और perform करने में, instrumentality में क्या था, कुछ outcome निकल के आया, result निकल के आया, और balance में उस outcome से आपको क्या मिला, reward मिला, क्या मिला, reward मिला, ठीक है friends, ये बात आपको ध्यान रखनी है ठीक है और goal setting theory, 1960 में आई friends, और ये Edwin Locke के दवारा दी गई, याद रखना है year b और किसके दवारा, goal setting theory क्या होती है, friends के पहले goal set कर दो, और तो उससे क्या आदमी motivate हो जाता है, अगर आपका goal set है यह नहीं, friends आप मेरी बात सुनिए, अगर आपका goal set नहीं है, friends, तो आप motivate कैसे हो जाएंगे, पहले अगर जैसे कहते हैं न, कि जैसे आदमी ने कुछ सोच लिया, कि यह करना है, तो आदा रस्ता तो तया होई गया, friends, तो यहीं बात होती है, intention to work toward a goal is major source work of motivation, आपका goal है कि जारफ करना है, तो आप अराम से motivated रहोगे, और काम करोगे, अगर goal कुछ बनाए नहीं है, तो क्या होगा, बात समझ रहे हो, ठीक है न, friends, और reinforcement theory 1957 में आई, B.F. Skinner ने दी, यह भी पूछ लेते हैं, कि किस ने दिया, याद रखना है, B.F. Skinner ने दी, reinforcement, तो एक तरह से कहता है, किसी चीज़ को उतेजित या, stimulate करने की बात होती है, तो यहाँ पे कोई है न, situation आई, किसी भी stimulation आया, कोई आप में, और आपने इस stimulation से response दिया, क्या दिया, response दिया, और response से कोई consequences निकल के आए, परिणाम निकल के आए, ठीक है न, और इन परिणाम से आप future response की कलपना कर सकते हो, कैसे, अगर माल लोग कोई घटना, या कोई बात हुई थी, उसने आपने response दिया, और उससे positive परिणाम निकल के आए, यानि कि परिणाम बड़े अच्छे निकल के आए, तो हम ये सोच सकते हैं, हम future में भी ऐसा ही response करेंगे, अगर इस तरह की घटना होती है, तो, अगर negative आएंगे, कौन से क्यूस्ट, तो हम उसको बदलने की causes करेंगे, यही होती है, reinforcement theory, ठीक है friends, आगे बात करते हैं friends, आगे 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 leadership, और leadership का तो मतलब होता ही है, किसी भी leadership क्या है, is the ability of a manager, to induce the subordinate to work with confidence and zeal, वास्तों में leadership क्या होती है, किसी भी manager की lead करने की एक छमता होती है, जो subordinate को वो क्या करता है, induce करता है, कि वो confidence और एक zeal के साथ काम करें, वोई तो एक leader होता है, अच्छा, और leadership के style, यह आप से पूछा आ सकता है, पर पहले की बात करें, तो पहला leadership style में क्या है, एक authority reading या फिर autocratic, यानि कि ताना-साही परवर्ती होती है, आपने देखा है, ताना-साही परवर्ती के leader होते हैं, बहुत से देश में भी हैं, ठीक है, participative और democratic भी होते हैं, participative या पूरा एक तरह से free reign होता है, एक तरह से free सासनकाल होता है, एक तरह से delegate कर देते हैं, काम को बहुत ज़्यादा, तो ये एक leadership style हैं तीन, कौन-कौन से एक ताना-साही परवर्ती, यानि कि authoritarian हो सकता है, या participative या democratic हो सकता है, या delegating या free reign की तरह परवर्ती का हो सकता है, leadership style, ठीक है friends, आगे ये style आपको ध्यान रखने हैं friends, अगर आगे बात करें friends, तो theories of leadership है, और theories of leadership में कई सारी theories हैं, जैसे great man theory है, trade theory है, contingency theory है, ठीक है, contingency theory है, उसके बाद अगर बात करें friends, contingency हो गई, great man theory हो गई, और situational theory है, ठीक है, situational theory है, behavior theory है, ये सारी की सारी theory है, exam के point of view से बहुत important difference, इन theories के बारे में थोड़ा AK के keyword है, वो हमें ध्यान रखना है, तो सबसे बहले बात करें, great man theory की बात करें friends, तो great man theory में क्या है friends, कि ये माना जाता है, कि जो भी बड़े-बड़े leader हुए है, वो क्या है, born ही है, made नहीं किये जा सकते, बनाए नहीं जा सकते, यानि कि उनमें ऐसा नहीं है, कि बहार आके acquire करवाया जा सकता है, कि society उनको acquire करवा दे, किसी भी तरह से उनको educate करके, ये theory ये मानती है, कि वो है ना, जनम जाती ऐसे होते हैं, by born ही ऐसे होते हैं, वो great man theory की बात करते हैं, चीक है ना, जैसे बड़े-बड़े लोग हुए हैं, ठीक है, यानि कि वो great man सरू से ही हैं, जनम से ही हैं, यानि कि orientation which are, आरोपे सचे नेचर, जर्दे cannot be taught or learnt in a formal sense, जिनको ना ही पढ़ाया जा सकता है, ना ही सिखाया जा सकता है, वो तो जनम जाती great man है, और trade theory में क्या होता है, ये कह सकता है, कि ये जो qualities होती है, वो acquired की जा सकती है, ग्रेट में और trade में यही फरक है, ये ये कहता है कि कुछ qualities तो होनी चीए, लेकिन कुछ improve करी जा सकती है, उनको acquire किया जा सकता है, और they need not always be inborn, ऐसा नहीं है कि सारे के सारे great man होते हैं, वो inborn नहीं होते हैं, इसको improve करके great man को trade theory दी गई थी, friends, ठीक है, तो ये trade और इसके बारे में आपको बात करनी है, थोड़ा difference याद रखना है, आगे है contingency theory, और contingency theory का मतलब ये कहते हैं, कि there is no one best style of leading, कोई best style नहीं होता lead करने का, कि इसी style से lead करना है, according to situation हमें बदलना होता है, according to situation decision लेने होता है, according to situation ये देखना होता है, कि कैसे हमें lead करना है, ठीक है ना, और ये ही बात करता है, कि leadership effectiveness do vary situation to situation, situation से situation, यानि कि depend करता है situation पे, situation to situation vary हो सकती है, leadership, ठीक है ना friends, क्योंकि ये contingency theory में, ये ही याद रखना है, बहुत important है, उसके बाद contingency theory में, कई नाम हुए हैं, जैसे fiddler की contingency theory है, path goal theory है, room yatin theory है, और harsay launcher theory है, और harsay launcher theory है, ये कौन से है decision theory भी बोलते हैं इसको, decision और ये होते है, situation, क्या होती है, situation, ये याद रखना है थोड़ा सा friends, कि मैं एक एक चीज़ बता देता हूँ, आपको अगर पूरी table ले नहीं हो, तो मैंने आपको कहा था, कि friends, speed up करवा देना, तो इसमें क्या होता है, इसमें leadership style क्या होगा, इसमें fiddler में, इसमें task और relationship oriented, दोनों पे ध्यान दिया जाता है, task पे भी, यानि की काम पे भी, और relationship पे भी, ताना साही की भी हो सकती है, या फिर participative भी हो सकती है, और task behavior to relationship behavior, इसमें decision कहा है, task behavior से किदर जाना है, relationship behavior की तरफ जाना है, चिकेना friends, तो ये आपको ध्यान रखना है, यहाँ ये fiddler contingency theory, path goal theory, और room ये तिन थियोरी है, जो situation के according decisions होते हैं, situation के according और ये होते हैं, decision हार से launcher theory, ये सीधा पूछ लेते हैं, decision theory किसने दी, तो हार से launcher ने, room या तुने, situational theory, path goal theory, और fiddler contingency theory, याद रखना है, बहुत important है, exam के point of view से friends, आपसे request है, कि इनको बड़ा detail में, थोड़ा सा पढ़ लेना, ये किसमें LPC model है, जो fiddler नहीं दिया है, ये भी objective question के लिए, बहुत important है, LPC का मतलब होता है, least preferred co-worker, यान LPC की full form भी याद रखना, least preferred co-worker, high LPC जांगी, वहाँ relationship oriented, जो relationship oriented leadership होगी, यहाँ पर relation को अच्छे से ध्यान दिया जाएगा, high LPC में, और low LPC में क्या होगा, task oriented leadership होगी, यानि की काम को अच्छे से ध्यान में रखा जाएगा, ये चीज आपको ध्यान रखनी है, high LPC में क्या होगा, और low LPC में क्या होगा, exam के point of view से, बहुत ही important है friends, ये ध्यान रखना है, चेक है, behavioral theory में क्या होता है, यानि कि किस तरह वो एक्ट कर रहा है, rather than trade and that the leadership result of effectiveness of behavior, यानि कि वो किस situation में कैसा व्यावार कर रहा है, इस theory में इस तरह की बात की जाती है, यानि कि पूरा का पूरा concentration किस पर है, behavioral पी है, ठीक है ना, और Michigan theory में क्या होता है friends, इसमें क्या कहते हैं कि दो dimension है leadership behavior की, एक तो है employee centered और एक है production centered, employee centered में याद है क्या है, relation oriented होगा ये, याद रखना कि इस पर ध्यान देगा, ज़्यादा तरह relation पर ध्यान देगा, और production oriented मांतब production पर यानि कि task oriented होगा, task पे ज़्यादा ध्यान दिया जाएगा, ठीक है friends, ये होते हैं Michigan theory थी ये, बहुत चोटी चोटी बाते हैं, और managerial greed theory में क्या है friends, managerial greed theory को एक अम ग्राप से समझ लेते हैं, इसमें क्या होता है, जैसे यहाँ पे concern for people है, और यहाँ पे concern for production है, यानि कि कौन सा तो relation की तरफ ध्यान देता है, और कौन सा production की तरफ ध्यान देता है, task की तरफ ध्यान देता है, यानि कि one nine value है, तो इसका सीधा सा मतलब है, ये जो one value है, ये किसकी है, ये one value है concern of production की, और nine किसकी है वो, ये concern of people की, यानि कि वो country club, यानि कि वो relation पे ज़्यादा ध्यान देता है country club में आता है यह याद रखना ठीक है ना friends और 9-9 है किसी का यानि कि 9 इसकी ये value है production की और 9 ये people concern की है तो यानि कि ये पूरा teamwork में काम करता है पूरा team से ही production करवाता है और उसका people का भी concern अच्छा रहता है ये याद रखना है 1.1 में इसमें improvement की बहुत संभावना है ना तो ये production की तरब task की तरब ध्यान देता है ना people की तरब ध्यान दे रहा है और इसमें क्या है इसमें ये 9 यानि कि इसमें task की परवर्ती ज़्यादा अच्छी है काम करने की यानि कि इसमें ये relation यानि की country club वाली बात नहीं है तो ये ह होगा task में ठीक है management का ये गुन क्या है country club है ये क्या है management का team का ये क्या है ये improve करने की संभावना इसमें पूरी की पूरी और इसमें क्या है task oriented है तो ये बड़ा अच्छा है ये याद रखना managerial grid theory क्या थी ठीक है friends और Likerts का force system management है Likerts का force system management क्या कहता है इसमें बैस नाम स ही पता लग जाएगा एक तो जो exploitative authoritative होते हैं यानि कि बहुत ही लिब्रल होते हुए जा रहे हैं ठीक एना फ्रेंट्स ये है four step की बात किया है इसमें और आगे बात करें Ohio का state of leadership क्या है ये Ohio का state of leadership 1945 में Bureau of Business Research at Ohio State University ये इन्होंने एक सीरीज जारी करी थी leadership की और इसमें इन्होंने ये कहा था कि two independent leadership dimension होती है इनको क्या कहते है एक तो initiating structure होती है और एक consideration होती है एक तो क्या होती है initiating structure और एक क्या होती है consideration और initiation जो होती है और वो होती है task behavior की तरफ क्या होती है task behavior की जैसी होती है और consideration की बात करें तो वो होती है leadership behavior की तरफ बात करती है किसकी तरफ leadership तो ये Ohio का state of leadership भी ध्यान रखना है कि ये दो these are studies identify two independent leadership dimension कौन-कौन सा एक तो initiating structure और एक consideration structure ये आपको ध्यान रखना है ठीक है friends कि ये किस-किस से relate करता है ये please आपको ध्यान रखना है और आगे last topic है friends ये है corporate governance and business ethics ठीक है corporate का मतलब क्या होता है एक तरह से company ठीक है company का governance यानि कि साशन ठीक है और business में ethics यानि कि नेतिकता की बात करता है यानि कि जो भी आपको business corporate या company चलानी है उसके साशन की बात करता है ये क्या होता है corporate governance होते है तो इसमें क्या क्या है corporate governance रपर to the way of corporation is governed यानि कि कौन से वे से company साशित होती है कौन से वे से corporate है वो governed होती है ठीक है और इसमें ये सारी बाते है कि कौन सी तकनिक है जिससे company direct होती है या निद Of Directors and The Concerned Committee जो भी यह गवर्न की बात की जाती है किसी भी Corporation को यह कौन करता है कौन कंडेक्ट करता है यह Board Of Directors और Concerned Committee है वो करती है यानि कि कोई भी Organization है तो वो Govern तो होगी ना तो Govern की बात करता है कोई भी Corporate है Company है वो कैसे Govern होती है कैसे सासित होती है उसकी बात की गई है फ्रेंट्स इसमें ठीक है ठीक है तो यह basic basic बाते हैं इसमें तो कुछ ऐसा है नहीं तो code of corporation, corporate governance की बात करें code of corporate governance तो इसमें थोड़ी सी बात यह समझाने की courses की गई है friend कि जैसे company low है company act है company low है आपको पता है तो इसके होते हुए code of corporate governance की जुरत क्यों पड़ी ऐसा क्यों आया तो इसमें थोड़ी सी बात यह है कि जो company low होता है जो भी company low है वो only prescribe करता है procedural matter कि कैस किस process से गुजरना है यह process बता देता है ठीक है न और या फिर यह बता देता है कि कैसे कुछी ने कोई गलत काम किया है तो उसको कैसे penalty देनी है इस तरह के काम वो कर देता है कौन सा company low में लेकिन code of corporate governance में सिर्फ process नहीं बताया जाता कैसे काम करना है या कैसे इसको और बहतर तरीके से किया जा सकता है कैसे उसे बहुत पेटो में इतने है तो net हो जाएगा यह बात मैंने बता दिया आपको लेकिन आपको best way से कैसे आप result दे सकते हो यानि कि यह है code of corporate governance यानि कि best आप कैसे कुछ अच्छा कर सकते हो ठीक है friends तो यह इसलिए इसकी जुरत पड़ी और company low यही बात है आगे लिख पी दी है company laws doesn't prescribe good corporate management practice but code of corporate governance prescribed such practice ठीक है यह सारी बातें यही बातें इसमें लिखी हुई है यह याद रखना यह simple simple बाते हैं और principle क्या होते है good governance के अच्छी governance के क्या होते है good governance तो मोधी सरकार में आपने बहुत से सुना होगा good governance यानि की honesty, इमानदारी होनी चीए transparency, विल्कुल पारदर्शिता, accountability, ज्वाब देहिता responsibility होनी चीए उत्तर दाइत्वे यानि की होना चीए independence होना चीए, सवतंतर fairness होनी चीए, social responsibility भी होनी चीए, सामाजिक दाइत्वे भी होना चीए, ये सारे की सारे बात है content of code of corporate governance यानि कौन-कौन से content होते है corporate governance में तो कौन-कौन से होते हैं, एक तो composition होती है board of director की, तो कैसे हो सकते हैं full-time director होते हैं, part-time director हो सकते हैं, और independent director होते हैं, independent director जो काम मिला उसी time आके करा, यानि ये monthly basis पे ना होके, ये independent है, और SEBI has prescribed, ये बहुत important data है ये आपको exam के point of view से ध्यान रखना है SEBI ने prescribe किया है कि जो सारे की सारी company वो share are listed in any stock exchange must be list 50% independent directors, यानि कि SEBI ने prescribe किया है, कि वो सारी की सारी companies, जिसका share listed है, stock exchange में उनको कम से कम 50% independent director रखने होंगे must have at least 50% independent director, ये आपको ध्यान रखना है friends, ठीक है, ये इसमें ज़्यादा important बात और है नहीं कोई ठीक है, executive director भी होते है disclosure of information, यानि कि कोई ऐसे information है, जिससे disclose करके पूरी organization का अच्छे से काम चल सकता है, तो आपको information को भी क्या करना चाहिए, disclose करना चाहिए और management practice, management practice में क्या आएगा, post scope, क्या आएगा post scope, जो हमने पीछे पड़ा है ना, ठीक है ना, यानि कि management practice में सारे के सारे क्या जाएंगे, post scope, यानि कि planning वगेरा सब आ जाएंगे, और ये क्या होना चाहिए, fairness, transparency और accountability वाली होनी चाहिए, ठीक है फ्रेंट्स, बिल्कुल simple बाते हैं, इस chapter में कुछ है ही नहीं, ठीक है और आगे बात करते हैं फ्रेंट्स business ethics के, और ethics में होती है नेतिकता, आपकी moral values वो तो हर जगह चाहिए, ठीक है ना, business ethics refer to code of conduct that business are respected to follow while doing business, यानि कि आपको बिल्कुल code of conduct के according ही काम करना चाहिए, या आपकी ethical values होनी चाहिए क्योंकि देखो, marketing की भी strategy बतल गई है, पहले marketing क्या होता था, समान को बेचना होता था, लेकिन marketing का धे, aim बदल चुका है अब marketing में हम क्या पढ़ते हैं, कि सिर्फ समान बेचना नहीं है, marketing में हमें customer का satisfaction की भी ज़रूरी है, तो ये सारी हमनी ethical values हैं, ऐसा नहीं है कि आप समान बेचे और निकल ले आपको customer की क्या है आपको customer का satisfaction, तो वही बात ethics की आजाती है, कोई भी business में आप हो, ethical values आपको रखनी होगी, ठीक है, और ethical values के क्या-क्या principle होते हैं, इसमें loyalty होती है, किसी दान पर काम करता है, loyalty होगी, honesty होती है और integrity होगी, integrity को कहते हैं, एक तरह से सत्या निस्टा होगी यानि कि सिर्फ maximum profit की तरब ध्यान नहीं देना है, ठीक है maximum profit की ध्यान नहीं देना, पहले क्या होता था, maximum profit की तरब ध्यान देना होता था, किसी बिजनस का maximum profit नहीं देना, ठीक है हमें satisfaction की तरब भी ध्यान देना है, जो भी हमारा consumer है, उसकी तरब fairness होगी, ठीक है, fairness होनी चीए होना चीए ठीक है न ये सारे के सारे principle है ethical values के ठीक है और एक है business ethics CSR याने की corporate social responsibility इसमें क्या difference होता है कि business ethics में क्या है whole behavior होता है business का पूरा का पूरा business में आपको नेतिकता रखनी है और ये पूरे की business ethics का एक element है CSR ये एक अंग है एक टुकड़ा है CSR याने की इसमें ये broad term है ये इसमें ही आता है चीक है ना याद रखना business ethics क्या है एक broad term है इसमें क्या है CSR आता है corporate social responsibility भी है कि इसमें element है तो याने की business ethics रखना है CSR आपको corporate से social responsibility भी होती है आप काम करते हो तो जरूरी होता है कि समाज से ही कमा रहे हो business करके तो समाज को कुछ दो समाज के लिए आपका environment खराब कर रहे हो समाज के लिए समाज के आप resource use कर रहे हो तो आप समाज को भी आपको कुछ देना चाहिए this is social responsibility होती है तो ये percentage में रखी जाती है कितना percent देना चाहिए ठीक है न तो ये सारी की सारी बाते है हमारी ये जो unit थी unit number six friends इसके बारे में जो exam के point हो उसे बहुत ज़्यादा important बाते थी वो हमने कर ली है friends management में ये इस से बाहर मेरी साबसे जाने की जुरत नहीं है आप अच्छे नहीं है all the very best thank you thanks a lot friends